Himachal में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए सरकार ने पाबंदियां तो लगा दी हैं, लेकिन कुछ लोग अभी भी नहीं सुधर रहे और कोरोना नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं। ऐसे लोगों को सबक सिखाने के लिए जिला kangra में पुलिस ने सख्त कदम उठाने शुरू कर दिए हैं। पुलिस प्रशासन व स्वास्थ्य विभाग कोरोना नियमों का उल्लंघन करने वाले लोगों को सजा नहीं दे रहे, बल्कि कुछ अलग ही तरीके से डील कर रहे हैं। पुलिस ऐसे लोगों का मौके पर ही corona test करवा रही है। जसवां परागपुर के तहत पड़ते डाडासीबा में सोमवार को प्रशासन ने बिना मास्क घूम रहे लोगों के कोविड टेस्ट करवाए। डाडासीबा बस स्टैंड पर प्रशासन की ओर से बिना मास्क घूम रहे लोगों के अस्पताल टीम की ओर से corona test किए गए। इस मौके पर नायब तहसीलदार अभिराय सिंह ठाकुर भी मौजूद रहे। बीएमओ डॉक्टर सुभाष ने बताया कि हेल्थ टीम डाडासीबा से डॉक्टर नवतेज सिंह की टीम की ओर से लोगों के टेस्ट किए जा रहे हैं ताकि कोरोना संक्रमण से सबको बचाया जा सके। kangra जिला के अन्य स्थानों में भी पुलिस सतर्क है और लगातार मास्क ना पहनने वालों पर नजर रख रखी है। यही कारण भी है कि जिला के बाजारों में अब लोग मास्क पहने हुए नजर आने लगे हैं। प्रशासन की ओर से सख्ती बरती जा रही है। हाल ही में kangra और धर्मशाला बस स्टैंड पर एसपी और डीसी ने खुद जाकर लोगों से मास्क लगाने की अपील की और लोगों के मौके पर corona test भी करवाए गए। himachal से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए ewn24 के साथ।